हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं हूं Monika, the home chef Monika में आपका एक बार फिर से स्वागत है। गणपति पूजन की आपको बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं आपको, आपके पूरे परिवार को। और आज हम बनाएंगे गणपति जी का प्रिय मोदक, बिल्कुल घर की चीज़ों से। तो चलिए फटाफट से बनाना देख लेते हैं। जो मेन सामग्री हमें चाहिए यहाँ पे, उसमें चाहिए आपको आटा। ये मेन रोल प्ले करेगा इस मोदक में। तो हमें आटा चाहिए, आटा हर घर में मौजूद होता है। एक कप यहाँ पे मैंने आटा लिया है और यहाँ पे आधा कप देसी घी मैंने लिया है, देसी घी चाहिए इसमें। और यहाँ पे डेसिकेटेड कोकोनट का यहाँ पे चूरा मैंने ले लिया है, जैसे घिसा हुआ सा। अगर आपके घर में गरी हो नारियल की तो उसे भी आप घिस सकते हैं। तो वो मैंने वन थर्ड कप लिया है और दो चम्मच यानी कि वन फोर्थ कप मैंने यहाँ पे रवा लिया है, सूजी। तो ये चार चीज़ें हमें चाहिए मोदक के लिए मेन। और ये ड्राई फ्रूट्स मैंने कुछ लिए हैं, ड्राई फ्रूट्स आप अपने हिसाब से ले सकते हैं आपके पसंद के। मैंने मेरे घर में जो भी था मैंने लिया है, जैसे मैंने यहाँ पे ले लिया है तीन से चार चम्मच कटे हुए काजू और चार से पाँच चम्मच कटे हुए बादाम। और यहाँ पे मैंने थोड़े से मोनक्का ले लिए हैं, बड़े वाले जो किशमिश होते हैं ना, काले वाले, वो वाले ले लिए हैं। और यहाँ पे आधा चम्मच मैंने यहाँ पे इलायची का पाउडर लिया है, इससे अच्छा फ्लेवर आएगा। और आधा कप मैंने यहाँ पे चीनी को पीस लिया है, इसका पाउडर बना लिया है। और ये मैंने घर के दूध से मलाई उतारी है, तो वो भी मैंने यहाँ पे आधा कप ले लिया है। अगर आपके घर में दूध आता हो, उस पर मलाई लगती हो तो आप मलाई इस्तेमाल करें। अगर आप मलाई इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं तो आप नॉर्मल दूध में मिल्क पाउडर घुल के उसे थोड़ा गाढ़ा कर लिया और वो आप इस्तेमाल करें। कैसे इस्तेमाल करना वो मैं आपको आगे बताऊंगी। तो सबसे पहले कढ़ाई जब हल्की गर्म हो, बहुत ज़्यादा नहीं, तो आप उसमें घी डाल दें। घी आप पूरा डाल दें, बस थोड़ा सा आपको बचाना है यहाँ पे, एक से डेढ़ चम्मच बस आप बचा लें, ये हमें बाद में काम आएगा। तो यहाँ पे सारा घी मैंने डाल दिया है, बस एक से डेढ़ चम्मच यहाँ पे बचा के बाकी का पूरा डाल दिया है। घी जैसे ही थोड़ा सा मेल्ट होगा हम उसमें आटा डाल देंगे। और आप एक चीज़ याद रखिएगा कि आपको यहाँ पे फ्लेम को बिल्कुल लो रखना है, वरना आटा जल जाएगा। हमें एकदम लो फ्लेम पे आटे को एकदम धीरे धीरे से भूनना है। मेन जो है भुनाई है। अगर आप थोड़ा सा पेशेंस से, थोड़ा धैर्य से आटे को भूनेंगे तो काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा मोदक में और आपको बिल्कुल नहीं लगेगा कि आपने इसे आटे से बनाया है। तो भूनते वक्त थोड़ा सा आप सब्र रखें, धैर्य रखें और फ्लेम को एकदम लो रखें। यहाँ पे मैंने फ्लेम को एकदम लो रखा है और इसे मैं आराम आराम से भूनूंगी। कम से कम आपको पंद्रह से बीस मिनट लगेंगे भूनने में। तो ये मैं आपको पहले बता रही हूँ कि इसमें जो टाइम है थोड़ा आपको ज़्यादा लगेगा भूनने में। यहीं पे मैंने सूजी जो थी हमारी वन फोर्थ कप, सो दो चम्मच के बराबर, वो भी मैंने डाल दी है। आटे सूजी को मैं घी के साथ लो फ्लेम पे कम से कम सात से आठ मिनट तक भूनूंगी। जब तक इसमें से हल्की हल्की सी खुशबू नहीं आने लगेगी तब तक मैं इसे भूनूंगी।
तो इसे आप चलाते हुए भुनें, आप, आपको एकदम चलाते रहना है, वरना नीचे से आटा चिपक जाएगा। बड़े वाले चम्मच से नहीं हो रहा था तो मैंने यहाँ पे छोटा सा एक स्पैचुला है मेरे पास, तो मैंने वो ले लिया है। अगर आपके पास हो कुछ इस तरह का तो आप ले लें। तो इससे क्या होगा कि इसके लम्ब्स आसानी से मैं तोड़ सकती हूँ। इस तरह से मैं इसे मसलते हुए भून लूँगी। अभी यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स हम डाल देंगे। छः से सात मिनट हो गया है। अभी सारे ड्राई फ्रूट्स मैं यहाँ पे ऐड कर दूँगी। ड्राई फ्रूट्स के साथ मैं और दो मिनट भूनूँगी। इससे क्या होगा कि ड्राई फ्रूट्स में एक अच्छा सा क्रंच आ जाएगा। और उसके बाद मैं यहाँ पर डाल दूँगी जो नारियल का चूरा है वो, उसे भी डाल के हम भून लेंगे। तो टोटल भूनने में आपको टाइम पंद्रह से बीस मिनट लगेगा। चीज़ों को स्टेप बाय स्टेप आप भूनें, डालें इसमें, उसके बाद भूनें। हर चीज़ का अपना एक टाइम होता है कि कब आपको उसको डालना है, तो आप ज़रूर ध्यान दें उस बात का। चीज़ों को मैं एकदम अच्छे से भून रही हूँ उनमें। इसमें बहुत अच्छी सी खुशबू आने लगी है। जैसे मैंने नारियल का बुरादा डाला ना, वैसे बहुत अच्छे से इसमें से खुशबू आने लगी है। और ये ऑलमोस्ट भुन चुका है, लेकिन अभी इसमें बाकी है। इसमें हम क्रीम डालेंगे। तो यहाँ पे फ्लेम को बिल्कुल मैंने लो रखा हुआ है पहले के जैसा, और ये क्रीम मैंने डाल दिया है यहाँ पे। क्रीम को पहले मैंने फेंट लिया था, तो आप डायरेक्ट क्रीम ना डालें, पहले उसे फेंट लें अच्छे से, तोड़ लें उसे, उसका जो भी लम्स है उसके अंदर उसे तोड़ के उसके बाद डालें। अभी क्रीम को मैंने अच्छे से इसमें मिला लिया है। आप कुछ इस तरह से मसलते हुए इसे भुने तो इससे क्या होगा कि जो भी चीज़ें इसमें गांठें हैं वो टूट जाएंगी। आप थोड़ा सा हाथ में लेके देख लें, बहुत गर्म है ये। अगर आपके हाथ में नहीं चिपकता है मतलब ये डन है। तो टोटल मुझे टाइम यहाँ पे लगा है अभी तक अठारह मिनट हो चुके हैं इसे भूनते हुए। अभी ये पूरा कंप्लीट हो चुका है, तो मैंने यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद कर लिया है और इसे मैं थोड़ा सा ठंडा कर लूँगी। दो तीन मिनट तक इसे छोड़ दूँगी, इसी तरह से ये ठंडा हो जाएगा। आप देख रहे हैं ना, जैसे ये ठंडा हुआ है तो वैसे ही जैसे ड्राई होना शुरू हो गया है। तो अभी यहाँ पे बिल्कुल ठंडा नहीं करना है, हल्की सी गर्माहट इसमें है। यहीं पे मैं चीनी का जो पाउडर है, शुगर पाउडर, वो मैं डाल दूँगी, क्योंकि हल्का जब गर्म होगा तभी आप शुगर पाउडर डालेंगे, तभी वो अच्छे से मिक्स होगा। जो इलायची का पाउडर था वो मैंने यहाँ पे डाल दिया है। ये सबको हम अच्छे से मिला लेंगे। चीनी बिल्कुल आप अच्छे से मिला लें चारों तरफ से चला के। जैसे ही आप चीनी को मिलाएंगी हल्का सा इसमें एक मॉइस्चर सा क्रिएट होगा। और यहाँ पे मैंने इलायची काफ़ी बड़े ये जो किशमिश था मेरा, सॉरी, वो काफ़ी बड़े थे तो मैंने छोटे टुकड़ों में काट लिया है, उसे भी मैं डाल के मिला लूँगी अच्छे से। वैसे तो ये रेसिपी बहुत आसान है, लेकिन इसमें जो भूनने का प्रोसेस है वो काफ़ी लेंदी है। मैंने इस आपको पार्ट टू पार्ट दिखाया है। और ये जो बची हुई घी थी उसे मैंने मेल्ट कर लिया है, वो भी मैं डाल दूँगी। और अब इसे हम साफ़ हाथों से मिलाएंगे।
और इससे क्या होगा कि एक तो अच्छे से ये मिल जाएगा, सारी चीज़ें अच्छे से इसमें मिल जाएंगी इस मिश्रण में, और दूसरा कि इसकी बाइंडिंग हमें पता चलेगी। तो ये अच्छे से बाइंड हो रहा है, लेकिन थोड़ा सा मुझे ये ड्राई लग रहा है, तो यहाँ पे मैं दो से चार चम्मच दूध का इस्तेमाल करूँगी। अगर आपको भी लगे कि ये थोड़ा सा ड्राई लग रहा है तभी आप दूध का इस्तेमाल करें। अगर आपको लग रहा है कि नहीं मॉइस्चर ठीक है तो आप दूध का इस्तेमाल ना करें। यहाँ पे मुझे ड्राई लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा दूध का इस्तेमाल किया है। इन्हें हम अच्छे से मिला लेंगे और इसकी एक बाइंडिंग देख लेते हैं। एक अच्छी सी बाइंडिंग हो रही थी, मैंने देखा इसमें एक मोदक बना के। अब आइए देख लेते हैं। मैंने, मैं यहाँ पे सांचा इस्तेमाल कर रही हूँ। ये वाले मोदक आपको सांचे में ही बनाने पड़ेंगे, ये हाथों से नहीं बनेंगे क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा मॉइस्चर नहीं है। तो इसे कुछ हाथों पे आपको पहले एक लड्डू सा ले लें, उसे अच्छे से पहले हाथों पे मिलाएं, उसके बाद इसमें आप मोल्ड में डालें और चारों तरफ से दबाते हुए आप इसे एक अच्छा सा शेप दें। साइड के किनारे से जो भी निकला हुआ एक्स्ट्रा पार्ट है वो निकालें और नीचे की तरफ से आप इसे थोड़ा सा प्रेस करें तो एक अंदर एक अच्छा सा शेप बनेगा इसका। तो यहाँ पे मैं नीचे से थोड़ा सा इसे प्रेस कर रही हूँ और इसे आराम से हम खोल लेंगे। वैसे तो बहुत सारे मोदक हैं जो हाथ से बन जाते हैं, बट ये वाला मोदक नहीं बनेगा हाथ से क्योंकि ये पूरा आटा है और थोड़ा सा रवा भी है, तो ये काफ़ी भुरभुरा सा इसका टेक्सचर होता है, दानेदार सा, तो ये नहीं बनेगा। तो इसके लिए आपको मोल्ड चाहिए। तो ये देख सकते हैं काफ़ी अच्छा सा शेप बन के तैयार हुआ है। एक और बना के मैं आपको दिखा लेती हूँ। इसी तरह से हम सारे पहले एक, एक थोड़ा सा एक लड्डू का आकार का बॉल ले लेंगे हाथों में, उसे कुछ इस तरह दबाते हुए मिला लेंगे हाथों पे, हथेलियों पे, और एक से पीठी का शेप दे के फिर उसे डालेंगे और तब उसे दबाएंगे तो काफ़ी अच्छा सा शेप आएगा और ये होल्ड भी करेगा काफ़ी अच्छे से इस शेप को, ये बिखरेगा नहीं। तो नीचे से कुछ इस तरह से दबाते हुए आप थोड़ा सा नीचे से प्रेस करें और एक्स्ट्रा जो भी साइड से निकल रहा है उसे आप क्लियर करते जाएं, निकालते जाएं और उसे आप आराम से निकाल लें। इसी तरह से हम सारे मोदक तैयार कर लेंगे। तो देखिए, अगर आप देखिए तो इसमें सारी चीज़ें मैंने घर की इस्तेमाल की है। हाँ, घी इसमें थोड़ा ज़्यादा लगा है तो घी इसमें लगेगा क्योंकि उसी से, क्योंकि आटे में अगर आप घी डालेंगे तभी स्वाद आएगा। ड्राई फ्रूट्स आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। ड्राई फ्रूट्स का मेन रोल है उसमें क्रंचीनेस, जब आप खाते हैं तो उसमें एक क्रंचीनेस आता है तो अच्छा लगता है। तो उसके जगह पे आप नॉर्मल मूंगफली को भी भून के डाल सकते हैं, उसके कतरन को। अगर आप ड्राई फ्रूट्स ज़्यादा नहीं पसंद करते तो आप स्किप कर सकते हैं। जो मैंने डेसिकेटेड नारियल का बुरादा डाला है उसे भी आप स्किप कर सकते हैं, वो बिल्कुल ऑप्शनल है। रवा चाहिए इसमें, आटा चाहिए, घी चाहिए, ये तीन चीज़ आपको चाहिए और चीनी तो चाहिए ही चाहिए मिठास के लिए। और जैसे कि मैंने बताया, अगर आप मलाई नहीं डाल सकते हैं, नहीं डालना चाहते, तो उसकी जगह पे आप दो कप दूध को गाढ़ा कर लीजिए हल्का सा। जब वो फिफ्टी परसेंट सिक्सटी परसेंट हो जाए तब उसमें आप एक चम्मच मिल्क पाउडर डाल के उसे थिक कर लीजिए और वो डाल के आप इसमें आप एक अच्छा सा मॉइस्चर क्रिएट कर सकते हैं। तो कुछ इस तरह से आप चीज़ों को बैलेंस कर सकते हैं, ऊपर नीचे कर सकते हैं अपने हिसाब से। और ये काफ़ी अच्छे से मोदक बन के तैयार हो रहे हैं। ये बहुत ही टेस्टी होते हैं फ्रेंड्स, आप एक बार ट्राई कीजिएगा। अगर ये सारी चीज़ें आपके घर में अवेलेबल हो तो आप ज़रूर बनाइएगा, ये आपको बहुत अच्छा लगेगा। मैं तो कहती हूँ कि बाज़ार के जो मोदक मिलते हैं गणपति के टाइम पे, उनसे तो बहुत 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 ही ज़्यादा बेहतर और हेल्दी होता है, क्योंकि आटे में कुछ भी नहीं होता, आटा बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है। घी आपके घर का है तो आपको पता है कि कौन सा घी आप इस्तेमाल करें, सारी चीज़ें घर की हैं तो हमें पता है कि हम कौन सा चीज़ें इस्तेमाल कर रहे हैं, वो शुद्ध है कि नहीं। बाहर की चीज़ें पूजा के टाइम पे, जब भी हम फेस्टिवल के टाइम पे चीज़ें इस्तेमाल करते हैं बाहर की, ख़ास तौर से स्वीट्स, तो वो बिल्कुल भी हेल्दी नहीं होती हैं। तो आप ट्राई करें कि आप इसे घर में बनाएं चीज़ों को। और ये रेसिपी बहुत ही टेस्टी बनती है, बहुत ही आसानी से बन जाती है, कम चीज़ों से बन जाती है, तो ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करें। आपको आपके पूरे परिवार को गणपति पूजा की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।